आज है तीन फरवरी दो हजार इक्षिस मुरली का सार, मीठे बच्चे सबको यही पैगाम दो कि बाप का फर्मान है इस पुरुशोतम संगम युप पर पवित्र बनो तो सत्युक का वर्सा मिल जाएगा प्रश्न, कौन सा सस्ता सौधा सबको बतलाओ उत्तर, इस अंतिम जनम में बाप के डाइरेक्शन पर चल पवित्र बनो तो 21 जनमों के लिए विश्व की बादशाही मिल जाएगी यह बहुत सस्ता सौधा है यही सौधा करना तुम सबको सिखलाओ बोलो, अब शिव बाबा को याद कर पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया का मालिक बनेंगे धार्ना के लिए मुख्य सार पहला उजपद पाने के लिए मुख से सदैव रतन निकालने है पत्थर नहीं मनसा, वाचा, कर्मना ऐसे करम करने हैं जो मर्यादा पुरुषोतम बनाने वाले हो दूसरा, इस अंतिम जनम में पवित्र बनने की प्रतिग्या करनी है पवित्र बनने की ही युक्ति सबको सुनानी है वर्दान, सदा कल्यान कारी भावना द्वारा गुण ग्राही बनने वाले अचल अडोल भव अपनी स्थिती अचल अडोल बनाने के लिए सदा गुण ग्राही बनू अगर हर बात में गुण ग्राही होंगे तो हल्चल में नहीं आएंगे गुण ग्राही अर्थार्थ कल्यान की भावना अवगुण में गुण देखना इसको कहते हैं गुण ग्राही इसलिए अवगुण वाले से भी गुण उठाओ जैसे वह अवगुण में द्रिड है ऐसे आप गुण में द्रिड रहो गुण का ग्राहक बनो अवगुण का नहीं स्लोगन अपना सब कुछ बाप को अरपण कर सदा हलके रहने वाले ही फरिष्टे हैं ओम शांती